मेरा नाम है राजेश्वर मैं नभी मुंबई निरूल से आया हूँ और मुझे यहां पर लेके आ रहा है मेरे दोस्त श्री आजीम मुल्तानी ने तो मैं एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता हूँ तो मेरा ये कहना है हम जो लोग जो बोलते हैं कि मैं हिंदू हूँ मुसल्मान बोलता है मैं मुसल्मान हूँ सिख बोलता है मैं सिख हूँ क्रिश्चन बोलता है मैं इसाई हूँ तो सब लोग अपने-पने धर्म का अपना परिचाई देते है तो मेरा सवाल ये है कि इस धर्म को बनाया किस ने है और अगर बनाया है तो किस मकसद से बनाया है क्या हम सिर्फ एक धर्म को मानने सकते हैं जो कि इंसानियत धर्म है और कोई धर्म को ना माने ना हिंदू ना मुस्लिम ना सिख ना इसाई और किसी भी धर्म को कबूल करवाना क्या जरूरी है मैं सिर्फ का अच्छा सवाल है बहुत अच्छा सवाल है और थोड़ा और एक सवाल साथ में इसके साथ में जुड़ा हुआ है सर मैं पुछना चाहूंगा बिना किसी धर्म को कबूले बगेर क्या इंसान नेक और सही रास्ते पे चल नहीं सकता है और ये जो अपने अपने धर्म के गुरू हैं वो किस लिए अपने धर्म का प्रचार करते हैं और किस मक्सद से करते हैं ये मेरा प्रशन है मैं सवाल है कि लोग कहते है मैं हिंदू हूँ मैं मुस्लिम हूँ मैं सीख हूँ मैं इसाई हूँ तो ये धर्म को किसने मनाया धर्म होना चाहिए की सिर्फ बिल्कुल सही है धर्म होना चाहिए और वो होना चाहिए इनसानियत और क्या धर्म को भाई साथ पूछते धर्म होना चाहिए की फिर पूछते क्या धर्म को कबोल करना जरूरी है और क्या एक धर्म में मानना जरूरी है भाय साब ने अच्छा सवाल किया कि कौन कहता है मैं मुस्लिम हूँ कोई कहता है मैं हिंदू हूँ कोई कहता है मैं हिसाई हूँ कोई कहता है सिल्ख हूँ एक धर्म को किसने बनाया और धर्म होना चाहिए एक आपका पहले भाग जो सावाल का बिल्कु साहिए कुरान में अला तला फर्माते है सुरह अल-इमरान में सुरा नम्बर तीन आयत नम्बर उन्नीस में इन्न दीन इन्दल्लाह अल-इसलाम अल्ला के नस्दिक सिर्फ एक ही दीन साहिए वो है अपनी जिन्दगी अल्ला के खुदा के इश्वर के भगवान के एकामात के मताबिक बसर करना तो दीन होना चाहिए एक ही ये कितने दीन किसने बनाया इन्सानों ने बनाया आपका सवाल ता किसने इन्सानों ने बनाया हमारा खालिक हमारा मालिक हमारा रब, हमारा इच्वर, हमारा भगवान, हमारा अल्ला सिर्फ एक ही दीन बनाया, एक ही मथभ बनाया, वो है अमन हासिल करना, शांती हासिल करना, सलामती हासिल करना अपने खाले के एहकामाद के मताबिक जिन्दगी बसर करने के बाद इसलिए दीन, मजब, खालिक ने सिर्फ एक ही बेजा लेकिन वक्त के दौरान मिलावट होते गए मिलावट होने के वज़े से अल्ला ने दूसरे नभी बेजा, दूसरी किताब बेजे फिर मिलावट हुए, फिर नई मजब, फिर और एक दूसरे पैगंबर बेजे, और एक किताब बेजे, उसे सही करने के लिए इस तरीके से अल्ला के रसूल मुम्मा सुर्ण वर्माते, कि अल्ला ने इस जमीन पे एक लाग चौबीस जार पैगंबर बेजे कई किताबे बेजे, आकरी किताब, प्रॉण में सुर्ण रहा उराओ, सुर्ण नम्र 13 आयत nr. 38 में, कि MALE कुल नी कोर में नहाँ, कि हर काउम पे मैंने पेगंभर भीजा सुरह रात सुरह रात सुरह रात सुरह रात 78 में के हर दोर में हमने एक किताब नाजल fi आखरी किताब है कुरान आकरी पेगंभर मुमसira तो हमारे खालिक ने एक ही मथब भीजा हमने उसमिमनावर पैदा कि मख़ब का गरसे मानी ले हिंदू का का मानी है हिंदू की क्या मानी हिंदू की मानी ये है कि जो इंसान हिंदूसान में रहता है जो इंडस वैली के इस सरफ रहता है उसे कहते हिंदू ये लफ सबसे पहले बार इस्तिमाल क्या था अर्बों ने हिंदुसानी के लिए तुम इस लब्स के एत्बार से मैं हिंदू हूँ उसके बाद लोगों ने का कि हिंदू वो है जो बुद्परस्थी करता हूँ गलत है तो सही मानी हिंदू के मैं हिंदू हूँ इसाई के मानी क्या इसाई के मानी जो इसाले सलाम के पेगाम पे अमल कर रहा है इसाले सलाम ने जो चीज़ सिका है उस पे अमल करता है मैं कहता हूं कि मैं जो अपने आपको इसाई कहते है उससे जाजा इसाई हूं क्योंकि मैं इसाले सलाम के बातों पे और अमल करता हूं बनिस्बत वो लोग जो अपने आपको हिसाई कहते है तो उसलिए आसे मैं और पका हिसाई हूँ जो का मतलब क्या जो का मतलब वो जो खुदा से अल्ला से मौबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब वो जानता है क्या अच्छा है क्या बुरा है इसलिए खालिक जो कहता है हमाग को बनाने वाला जो कहता है उसके एकामात पे चलने से अच्छे मुसल्मान बन सकते और सबसे ज्यादा सबस्ता मुसल्मान बन सकते और इनसान बन सकते मैं पूछना चाहता हूँ आप मानते है खालिक में खालिका मतलब मुझे नहीं पता बनाने वाला आप एक किश्वर में मानते है एक खुदा में मानते है या ने एक खुदा में मानते ने मैं तो सभी जगा जाता हूँ मंदिर जाता हूँ मस्जिद जाता हूँ लेकिन मैं किसी को मानता नहीं मैं इसे भी मानता हूँ मैं भी मंदिर जाता हूँ मस्जिद जाता हूँ एक पावर जो है जो हमको रूल करती है मैं उस चीज़ को मानता हूँ एक पावर दो पावर ने ना एक पावर को मानते हैं दो पावर को मानते हैं मैं भी एक पावर को मानता हूँ मंदिर भी जाता हूँ मस्जिद भी जाता हूँ लेकिन मंदिर जाके भुद परस्तिने करता हूँ मूर्थी पुजा मत करो मूर्थी मतलब वो पावर वाले को अब कम पावर दे रहे बराब ना सारे पावर को मूर्थी में जा रहे तो हिंदू मध़ब कहती मूर्थी पूजा मत करो इसाई मध़ब कहती मूर्थी पूजा मत करो कुरान कहता है मूर्थी पूजा मत करो एक पावर, उसको पावर कहो, इश्वर कहो, खुदा कहो, अल्ला कहो, लेकिन एक है ना के दो है, एक ही है, बेलकुस, एक पावर को मानते हैं, बिल्कुल, एक इश्वर को मानते हैं, बिल्कुल, एक खुदा को मानते हैं, बिल्कुल, आप मानते हैं, बुद परस्ती, मुर्त चुँअगे हैं लिकिन मैं जब श्व्षा स्कूल में जाता हूँ Dukto Ragnia बठ भटह मुर्थी की पूजा करने के वजय से मैं मानता हूँ कि मैं God-farin हूँ मुझे डर है मैं मेरे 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 वाले से बस्चता हूँ हां गलत काम करते लेकिन गलत काम से बचते दोनों में टक्राओ है आप गलत काम से बचते फिर बोलते गलत काम करते मैं गलत काम से बचता हूँ आपने का मुर्ती पूजा करना गलत है मैं मुर्ती पूजा करता हूँ गलत काम से बचता हूँ तीनों में टक्राओ है मैं हिंदी में जरा कमजोर हूँ आपने कहा कि मूर्थी पूजा करना गलत है लेकिन फिर भी मैं करता हूँ घलत कामसे बचता हूँ दोनों कॉंटे डिक्टेंगे शराब पीना गलत है फिर भी पीता हो और गलत कामने गलते हूँ पुँनगा तो भलसकर करूँगा ना आपने पीते अच्छी बात है अलहम्दलिल्ला लेकिन मूर्ती पूजा करना शराब पीने से और भयानक है मूर्ती पूजा करना शराब पीने से और खतरनाक है आपके वेद में लिखे ला है, बाइबल में लिखे ला है, कुरान में लिखा है तो क्यूं करते बचने का है तो उस पावर उस टाकत उस अल्ला उस खुदा उस भगवान के एकामात पर अमल करो मुर्ती पूजा करने से क्या मिलेंगा आपको आप खुरान मजीद परो खुरान मजीद आत्सी पेका में उस पावर का तो अगर आप जानते हैं कि मुर्ती पूजा गलत है तो गलत काम से का सही रस्ता मिल सकता है चोरी करना गलत है लेकिन मैं क्या करता हूँ चोरी करता हूँ और गरीबों में बाटता हूँ है गलत है गलत है चोरी करना गलत है अब मानते क्या चोरी करता हूँ लेकिन गरीबों में बाटता हूँ अरे गरीबों में बाटने का तो महिनत करके बाटो ना चोरी करके महिनत मत करो महिनत करके महिनत करो और हलाल की कमाओ और गरीबों में बाटो उसी तरीके जो आप जानते मुर्ति पूजा गलत है फिर क्यों करते क्यों कि आपके पर दादा करते आए है मेरे पर दादा कहते थे दुनिया चपती है लेकि मैं कहता हूं दुनिया गोल है कि जपती है आपके पर दादा क्या कहते थे चपती के गोल गोली कहते थे पर दादा आपके बाप दादा ने पर इंसानियत हजार सार पहले कहती थी कि दुनिया चपती है आपके दादा का नाम क्या है आपके परदादा का नाम क्या है आपके परदादा क्या कहते थी दुनिया चपती है के गोले मैं कुछ ने कह सकते हैं कि मैंने सुना नहीं है लेकिन साइंस कहती है मेरे परदादार आपक जो चोड़ देने का है अभी बुद्परस्ति करेंगे चोड़ देंगे कोशिच करूंगा चोड़ने की यह बात हुई ना यह मर्दानी बात हुई ना माशाला यह अच्छी बात है कि भाई साब मानते एक पावर में एक खुदा में एक इश्वर में बुद्परस्ति गलत है और कोशिच करेंगे इसको चुड़ने के अप मानते के महमद सुर्ण पेकमर है पता नहीं मुझे नहीं मलत कैसी ने इसलिए मैंचाओंगा कि आप कुरान मुझेद पढ़िये जानटे तो आंग्रोनियों के तरजमा दूँगा अंग्रिजी जानते तो अंग्रिजी में दूँगा, हिंदी जानते हिंदी में दूँगा पढ़िए, इससे आप हिदायत पाएंगे और इन्शालला जो भी मुश्किल आते आप मुझे पूछ सकते या हमारे इदारे को लिख सकते और जब आप एकदम संतुष्ट हो जाएंगे कि सही किताबे, फिर आप एकदम अच्छे, अभी आप इनसान है और अच्छे पिएजडी बनेंगे, उस दिन का मैं इंतिदार करूँगा खुदान से दूख केश्टिन